पिता और बेटा। शाम का समय था। ऑफिस से घर आने के बाद पिता फिर से ऑफिस की फाइल्स में उलझा हुआ था। तभी उसका आठ साल का बेटा पास आया और बोला, पापा, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? हाँ, पूछो। फाइल से नज़र हटाए बगैर पिता ने जवाब दिया, आप एक घंटे में कितना कमा लेते हैं? बेटे ने पूछा। इस अजीब सवाल पर पिता को कुछ गुस्सा आया। उसने जवाब दिया, तुम्हें इससे क्या मतलब? क्यों बेकार के सवाल पूछकर मेरा समय खराब कर रहे हो? देखते नहीं मैं काम में बिजी हूँ। पापा, मैं बस जानना चाहता हूँ, प्लीज़ बताइए ना, आप एक घंटे में कितना कमा लेते हैं? बेटा जिद करने लगा। पाँच सौ रुपये, पिता ने जवाब दिया और काम में लग गया। ओह, बेटा सिर झुकाकर कुछ सोचने लगा। फिर सिर उठाकर बोला, पापा, आप मुझे तीन सौ रुपये उधार दे सकते हैं? यह सुनना था कि पिता का गुस्सा बढ़ गया। वह बेटे को झिड़कते हुए बोला, अच्छा तो तुम इसलिए मुझसे मेरी सैलरी पूछ रहे थे? तुम्हें खिलौना या कोई फालतू सी चीज़ खरीदनी है? अब एक शब्द कहे बगैर सीधे अपने कमरे में जाओ और सो जाओ। मैं इतनी मेहनत से पैसे इसलिए नहीं कमाता कि तुम्हारी हर फालतू मांग पूरी कर सकूँ। बेटे का चेहरा उतर गया। भारी कदमों से वह वहाँ से चला गया। पिता कुछ देर तक तो बेटे की बात पर नाराज़ रहा, फिर काम में लग गया। काम खत्म होने तक उसकी नाराज़गी भी खत्म हो चुकी थी। अब उसे बेटे के प्रति अपने खुद के व्यवहार पर दुख होने लगा। वह सोचने लगा कि वह वह सोचने लगा कि हो सकता है बेटे को सच में किसी ज़रूरी चीज़ के लिए तीन सौ रुपये की ज़रूरत हो। वो वैसे भी हर समय पैसे नहीं माँगता। वह बेटे के कमरे में गया, देखा बेटा बिस्तर पर लेटा हुआ था। उसने पूछा, सो गए क्या? बेटा तुरंत उठकर बैठ गया और बोला, नहीं पापा, मैं जगा हुआ हूँ। बेटा, मैं काम की वजह से परेशान था और मेरा काम का गुस्सा तुम पर निकल गया। मुझे तुम पर गुस्सा नहीं करना चाहिए था। ये लो तीन सौ रुपये जो उस समय तुम मुझसे मांग रहे थे। पिता बेटे के पास बैठते हुए बोला, thank you पापा। बेटा चहक उठा। तीन सौ रुपये एक तरफ रख उसने अपने तकिए के नीचे दबे कुछ नोट निकाले और उन्हें गिनने लगा।
यह देख पिता को फिर से गुस्सा आने लगा। वह गुस्से में बोला, जब तुम्हारे पास पहले से ही पैसे थे तो तुम और पैसे क्यों मांग रहे थे? क्योंकि मेरे पास पूरे पैसे नहीं थे पापा, अब है। बेटे ने मासूमियत से जवाब दिया, पापा ये लीजिए पाँच सौ रुपये, क्या इससे मैं आपका दो घंटा खरीद सकता हूँ? प्लीज़ कल आप घर जल्दी आ जाना, मैं आपके साथ डिनर करना चाहता हूँ। बेटे की बात सुनकर पिता अवाक रह गया। सीख, हम पैसे कमाने की जदोजहद में इतने ज़्यादा व्यस्त हो जाते हैं कि हमारा परिवार पीछे छूट जाता है। हमारे पास अपने परिवार और प्रियजनों के साथ बिताने के लिए समय ही नहीं होता। समय धीरे धीरे हमारे हाथ से फिसलता चला जा रहा है और बीता समय कभी वापस नहीं आएगा। ऑफिस में हमारा रिप्लेसमेंट बड़ी ही आसानी से ढूंढ लिया जाएगा, लेकिन परिवार का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। अपने परिवार को महत्व दें। हमारी वीडियो पसंद आई।